उत्तर प्रदेश की रहने वाली Sania Mirza के पंख अब उड़ान भरेंगे और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि उसके पंख उड़ान इसलिए भरेंगे क्योंकि उसने NDA का एग्जाम क्रैक किया है। इसके साथ वो पहली मुस्लिम महिला बन चुकी है जो फाइटर प्लेन उड़ाने की अब तैयारी करेगी। आपको बता दें कि एक टीवी मैकेनिक की लड़की ने वो कारनामा कर दिखाया जिसके बारे में हम सब बात करते हैं और हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ने के बाद भी उसने अपने पंखों को उड़ान दी है। आज Sania Mirza जो मिर्जापुर की रहने वाली है, अब सब उसकी बहुत तारीफें कर रहे हैं और उसके पूरे गांव के लोगों को आज उस सानिया पे गर्व है। बाप एक टीवी मैकेनिक का काम करता है और बेटी ने जो है वो बाप के नाम को रोशन कर दिया और साथ ही साथ उस गांव की और भी लड़कियों को इंस्पायर किया कि अगर आप चाहें हिंदी मीडियम में भी पढ़कर अपने पंखों को उड़ान दे सकती हैं। यूपी की रहने वाली मिर्जापुर के देहात कोतवाली पुलिस स्टेशन के पास रहने वाली Sania Mirza ने इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करवाया है और सानिया की हमेशा से प्रेरणा और उसका रोल मॉडल रही है women fighter pilot Avani Chaturvedi. Avani Chaturvedi से काफी ज्यादा प्रेरित हुई है मिर्जापुर की Sania Mirza और उन्होंने अब अपने पंखों को उड़ान दी है, यानी अब उन्हें जो पंख लगे हैं ना, उन्हीं पंखों से वो हवा में उड़ान भरेगी और पहली मुस्लिम महिला बनके उन्होंने अपना नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज करवाया है जो फाइटर प्लेन उड़ाने जा रही है। तो चलिए आगे के बारे में भी बताते हैं कि Sania Mirza एक बेहद गरीब परिवार से, यानी एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती हैं और उनके बाप एक टीवी मैकेनिक का काम करते हैं जिन्होंने NDA का National Defence Academy का एग्जाम क्लियर किया है। इसी के साथ Sania Mirza जो है अब इतिहास के पन्नों में अपना नाम भी दर्ज करा चुकी हैं और बेहद शीत यानी शीतल स्वभाव की, एकदम शांत स्वभाव की Sania Mirza की जो बातें हैं वो भी आप तक रखते हैं। सबसे पहले आपको ये बता दें कि जरसरोवर विलेज मिर्जापुर देहात कोतवाली पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाला जो उनका गांव है और साथ ही साथ अब उन्होंने बहुत सी लड़कियों को मोटिवेट किया है, इंस्पायर किया है कि वो भी फाइटर पायलट बन सकती हैं, यानी अब हवा में भी उड़ान भरेंगी और फाइटर पायलट चलाएंगी Sania Mirza. और अवनी चतुर्वेदी उनकी रोल मॉडल रह चुकी हैं। Sania Mirza जो है वो हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ने के बाद भी उन्होंने अचीव किया है ये शानदार सक्सेस। और दिसंबर 29, अ, दिसंबर 27 माफ कीजिएगा, जहां तक बात करते हैं वो NDA को ज्वाइन करेंगी पुणे में और यहाँ पर और लड़कियों के लिए भी रोल मॉडल का काम करेंगी। आज पूरे गांव पर उन, अ, पूरे गांव को उन पर गर्व है और साथ ही साथ उनके माता-पिता भी बहुत प्राउड फील कर रहे हैं। Sania Mirza के पिता का यही कहना है कि first fighter pilot Avani Chaturvedi Sania Mirza की रोल मॉडल है और Sania Mirza हमेशा उनकी तरह बनना चाहती हैं। और Sania Mirza के बाप का साफ तौर पर यह कहना था कि मैं तो इतना सक्षम नहीं था कि मैं अपनी बेटी को उस रास्ते पर ले जाऊं, बट मेरी बेटी का हौसला और जब भी उससे बात हुई, उनके पिता का नाम शाहिद अली है, उन्होंने बताया कि मेरी बेटी हमेशा ये कहती थी कि पापा मेरी जो रोल मॉडल है वो fighter pilot, first fighter pilot Avani Chaturvedi है, मैं भी उनकी तरह बनना चाहती हूँ। और सानिया की जो स्कूलिंग है टेंथ क्लास की, उन्हीं के पास ही के गांव में जो है हुई है और वहीं से उन्होंने हिंदी मीडियम में पढ़ने के बाद भी ये कामयाबी हासिल की है। और प्राइमरी जहाँ पर बात करते हैं क्लासेस टेंथ की, पंडित चितमानिया दुबे इंटर कॉलेज से उन्होंने किया है और उसके बाद वो Guru Nanak girl inter college city में चली गई, जहां पर वो डिस्ट्रिक्ट की टॉपर भी रही हैं उत्तर प्रदेश की बारहवीं कक्षा में। और बारहवीं कक्षा के बाद उन्होंने NDA की प्रिपरेशन शुरू कर दी। सानिया की मां तबस्सुम मिर्जा का कहना है, आज हमें अपनी बेटी पर गर्व है और ऐसी बेटी सबके घर में पैदा हो जिसने अपने माँ बाप के साथ साथ पूरे गांव का भी नाम रोशन कर दिया है। और हमारे गांव की बहुत सी लड़कियां अब Sania Mirza बनना चाहती हैं, लेकिन Sania Mirza की जो रोल मॉडल है वो फर्स्ट फाइटर वुमेन है जिन्होंने हवाई जहाज उड़ाया था, अवनी चतुर्वेदी। तो अब उन्होंने सबके पंखों को भी उड़ान दी है, अपने पंखों के लिए तो वो लड़ी हैं, अपने पंखों पर उन्होंने जो है वो बहुत काम किया, वो बहुत मेहनत हासिल की है, इसीलिए वो इसके साथ साथ पहली मुस्लिम महिला भी बन जाती हैं जो फाइटर पायलट बनेंगी और साथ साथ इतिहास के पन्नों में उनका नाम दर्ज है। Sania Mirza अब एक रोल मॉडल है बाकी सब लड़कियों के लिए जो घर बैठे ये सोचती हैं हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन बड़ी बात यह है कि हिंदी मीडियम में पढ़ने के बाद भी उन्होंने इतनी बड़ी उड़ान जो भरी है और उसके साथ साथ आज उनके माता पिता को भी गर्व है और उनके आज गांव को भी Sania Mirza के नाम से पहचाना जा रहा है। और महज छोटी सी उम्र में ये कामयाबी उन्होंने अपने नाम हासिल की है। आप Sania Mirza के लिए दो शब्द तो लिख ही सकते हैं, इसलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि ऐसी लड़कियों के लिए, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, उनके लिए दो शब्द जरूर लिखे ताकि उनका हौसला बढ़ता रहे। वहीं यूपी के मिर्जापुर की रहने वाली Sania Mirza अब एक मुस्लिम महिला यानी पहली मुस्लिम महिला बनी है जो फाइटर पायलट चलाएंगी और इतिहास के पन्नों में भी उनका नाम दर्ज होगा और उनकी role model first fighter women है, फर्स्ट फाइटर वुमेन है जिनका नाम है अवनी चतुर्वेदी। उनसे इंस्पायर थी और बहुत से लोग अब Sania Mirza से इंस्पायर होंगे। तो ऐसी और भी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin. आशिया खान के साथ, अल्लाह हाफिज़।